नमस्कार मित्रों। तो मित्रों, हम बृहदारण्यकोपनिषद् के प्रथम अध्याय के तीसरे ब्राह्मण का जो अट्ठारहवां मंत्र है उसका पाठ कर रहे थे और अब तक हमने इस मंत्र में जो सीखा है वो ये है कि जब देवों को ये पता चला कि गान करने से अन्न स्वयं प्राप्त किया जाता है तो उन्होंने स्वयं गान करने का प्रयास किया और जब उन्होंने स्वयं गान करने का प्रयास किया तो वह स्वयं को जो श्रेष्ठ देव है, सर्वोच्च देव जो है, दूर जिसने मृत्यु से देवताओं को मुक्त किया था, वह उससे ऊपर होकर के जो है उस अन्न को प्राप्त ना कर सके। उनको जो है उस दूर नाम का जो देव है उसके साथ में ही जो है वो गान करके जो है वह अन्न को प्राप्त कर सके। <clears throat> तो वहाँ पर हमने जो अब तक समझा है वो यह ही है कि कोई भी इकाई यहाँ पर जो है वह श्रेष्ठ जो है, सबसे श्रेष्ठ इकाई जो है परमात्मा जो है, उनके ऊपर स्वयं को स्थापित करके जो है कोई भी क्रिया नहीं कर सकता। उसको जो है स्वयं को उस श्रेष्ठ परमात्मा परमेश्वर जो सर्वोच्च देवी हैं, देव हैं, जो भी आप बोले उनको, उनके नीचे रह करके ही जो है अपना कार्य करना होगा। तभी जो है वह उस प्रकार से गान करके उसके उसके प्रति अपना समर्पण करके ही जो है वह अन्न को प्राप्त कर सकते हैं। ये हमने सीखा था जो अब तक हमने सीखा है इस मंत्र में। अब हम देखते हैं कि आगे ये मंत्र क्या कहता है। तो आगे ये मंत्र कहता है एवं हवा एनम स्वा अभिसंविशंति, अर्थात इस ही प्रकार से ये सारा स्वा ऊपर प्रवेश करता है। भर्ता स्वानाम श्रेष्ठः पुर एता भवति अन्नादो अधिपतिर य एवं वेद, अर्थात स्वा का भर्ता यह श्रेष्ठ नगर वाला होता है, अन्न का अधिपति। यौ ह एवं विदम स्वेषु प्रति प्रतिर्बभूषति, अर्थात जो निश्चित ही इस प्रकार के ज्ञान का स्वयं में प्रतिकार करते हैं, नह एवं अलम भार्येभ्यो भवति, अर्थात निश्चित ही नहीं वे भार्य बनते हैं। अथ य एव एतम अनुभवति, अर्थात अब जो निश्चित ही इसको अनुभव करते हैं, यो व एतम अनुभार्यान बुभूर्षति, अर्थात जो यह भार्य होने को स्वीकार करते हैं, सह एव अलम भार्येभ्यो भवति, अर्थात वह निश्चित ही भार्य बनते हैं।
तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो जो ये अन्न का भोग इस प्रकार से देवताओं ने किया, इसी प्रकार से वास्तव में जो स्वा है वो ऊपर प्रवेश करता है। और स्वा से यहाँ पे अर्थ है जो भी हम जो भी हम आहुति देते हैं, और मूलतः यदि देखा जाए तो जो भी आहुति है वो वास्तव में अन्न ही है। तो यहाँ पे यही बताया जा रहा है कि इसी प्रकार से अन्न ऊपर प्रवेश करता है, अर्थात अन्न को भोगने का जो मार्ग है वो यह ही है। और इसी प्रकार से जो है यहाँ पे बलिदान दिया जाता है। किस प्रकार से दिया जाता है कि जो सर्वोच्च सर्वोच्च है परमात्मा, उन, उनके प्रति समर्पण करके ही वास्तव में बलिदान दिया जाता है। यहाँ पे सब कुछ बलिदान उस ही के लिए हो रहा है। तो जैसे गीता में श्री कृष्ण कहते हैं कि यज्ञ जो है, इस संसार में चल रहा जो यज्ञ है वह मैं ही हूँ और इस यज्ञ का भोक्ता भी मैं ही हूँ। तो उस प्रकार से यहाँ पे भी बोला जा रहा है कि जो जो सर्वोच्च है उसके प्रति बलिदान दे करके ही वास्तव में भोग होता है, अन्न का भोग भी उसी प्रकार से होता है। और ये जो अन्न का भोग है उसको प्रदान करने वाला भी वही है, तो वही दाता है और वह ही भोक्ता भी है, दोनों वह ही है। और जो इस प्रकार से है इसका प्रतिकार करते हैं वह भार्य नहीं बन पाते हैं, अर्थात तो उनको उनका भरण उनका वहन जो है परमात्मा नहीं करते हैं। परंतु जो इस बात को स्वीकार कर लेते हैं और स्वयं को इसी प्रकार से जो है समर्पित कर देते हैं स्वयं को और उसकी दासता को वह स्वीकार कर लेते हैं, वह भार्य बन जाते हैं और उनका भरण जो है वह परमात्मा स्वयं करते हैं। इस प्रकार से बताया जा रहा है। तो ये मैंने आपको यहाँ पे संक्षेप में बता दिया। अब इसको चलिए अच्छे से समझते हैं कि क्या बात है वास्तव में। तो होता क्या है कि लोग जब इस संसार में जी रहे होते हैं तो इस संसार में जीते हुए लोग अपनी स्वयं की एक सत्ता मानते हैं, वह स्वयं की एक सत्ता मानते हैं और उस सत्ता को जो है वह श्रेष्ठ सिद्ध करना चाहते हैं। इसीलिए तो ये है ना कि लोग जो है इस संसार में अपने अहंकार को सर्वोच्च करना चाहते हैं, वह ये दिखाना चाहते हैं कि मैं सबसे श्रेष्ठ हूँ, मुझसे और श्रेष्ठ और कोई है ही नहीं वास्तव में। तो ये जो हमारी ये जो हमारी एक वृत्ति है कि हम जो है स्वयं को श्रेष्ठ दिखाना चाहते हैं, हम यही चाहते हैं कि जो हम चाहते हैं वो संसार में हो, या हम ये सोचते हैं कि जो भी हमें लगता है उचित है वह ही वास्तव में उचित है। और इसी कारण से आप देखिए कि लोगों में भेद मतभेद होते हैं कि लोगों को लगता है कि अरे मेरी बात मानी जानी चाहिए, मैं मैं जैसे चाहता हूँ वैसे होना चाहिए। क्यों? क्योंकि जो मुझे लगता है वह ही वास्तव में उचित है। यदि इस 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 राष्ट्र पर जो है एक एक प्रकार का यहाँ पे इस राष्ट्र का जो राजनेता है, जैसे हम वोट करते हैं तो जो वोट करने में जो जो भी वोट आप देते हैं वो इसी यही सोच के देते हैं ना कि कि ये उचित है, और फिर आप ये सोचते हैं कि सब लोग इसी को वोट करें। या मान लीजिए कि कहीं कोई व्यवस्था है, कहीं पे किसी राष्ट्र में कोई व्यवस्था है, तो आप यही बोलते हैं कि इस व्यवस्था की बजाय ये वाली व्यवस्था होनी चाहिए, ये उचित है। तो वो आप सोचते हैं तो वो आप अपने हिसाब से ही सोचते हैं ना कि मेरे हिसाब से ऐसा होना चाहिए, और फिर आप ये सोचते हैं कि सब उसी का पालन करें। तो ये कहाँ से आ रहा है? ये वहीं से आ रहा है कि हम जो है ये चाहते हैं कि मेरी बात हो, जैसे मैं चाहता हूँ वैसे हो, मैं जो सोचता हूँ वही उचित है, वह ही श्रेष्ठ है, और जो बाकी लोग सोचते हैं जिस प्रकार से वह श्रेष्ठ नहीं है, वो तो पागल लोग हैं, मूर्ख लोग हैं, उनको कुछ नहीं पता। इस प्रकार का भाव हमारे भीतर प्रायः होता है। तो ये भाव क्यों होता है? क्योंकि हम अपने आप को श्रेष्ठ मानते हैं और अन्य को जो है अपने से निकृष्ट मानते हैं, और फिर जो है हम उसके लिए ही फिर कार्य करते हैं। कि जैसे आप जीवन में ये क्यों चाहते हैं कि आपके पास बड़ा घर हो, आप बड़ा घर क्यों चाहते हैं? आप क्या आपको वास्तव में बड़े घर की आवश्यकता है? तो वैसा नहीं है वास्तव में, परंतु क्योंकि संसार में यही सोचा जाता है कि जिसका बड़ा घर है वह श्रेष्ठ व्यक्ति है, इसलिए आप बड़ा घर चाहते हैं। या उच्च पद आप क्यों चाहते हैं? अब देखिए ना, उच्च पद प्राप्त करके आपको वैसे क्या होगा? आपको, आपके लिए जो है तनाव ही तो बढ़ता है उच्च पद को प्राप्त करने में। आपको बहुत सारी बहुत सारी चीज़ों की चिंता करनी पड़ती है जब आप उच्च पद को प्राप्त करते हैं। वहीं पे यदि आप निचले पद पे हैं तो आपको उन सब की चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। और लोग जो है उच्च पद इसलिए भी प्राप्त करना चाहते हैं ताकि उनको धन अधिक मिले, और धन अधिक क्यों चाहते हैं? ताकि जो है वो लोगों को दिखा सकें कि देखो मैं कितना सफल व्यक्ति हूँ। तो ये सब कुछ जो है, ये सब कुछ वास्तव में जहाँ से उठता है वो यही है कि हम स्वयं को श्रेष्ठ दिखाना चाहते हैं। और जब हम स्वयं को श्रेष्ठ दिखाना चाहते हैं तो वो क्यों हो रहा है? क्योंकि हम यही दिखाना चाहते हैं कि हम इस संसार में सबसे श्रेष्ठ हैं, और इस संसार में सबसे श्रेष्ठ जो है वह तो वह तो भगवान ही है। तो हम, हमारा भगवान जो है वो वास्तव में हमारा <clears throat> स्वयं का जो अहंकार है वह ही वास्तव में हमारा भगवान होता है। कि हम इस शरीर से अपने आप को तादात्म्य करते हैं और हम यही चाहते हैं कि ये शरीर से जुड़ा हुआ जो ये है यह ही सबसे श्रेष्ठ है। तो वही अहंकार है, वो वो जो है वह विकृत रूप अहंकार है, जो कि हमारा जो वास्तविक स्वरूप है, क्योंकि वह श्रेष्ठ है, उसको हमने जो है अपने अपने इस शरीर पर प्रक्षेपित कर दिया है। और अब हम ये चाहते हैं कि हमारा जो ये शरीर है ये श्रेष्ठ हो। तो हम जब गान करते हैं वास्तव में, तो वो जो गान कर रहे हैं वह श्रेष्ठ के प्रति गान ही है। यहाँ पे तो बोला ना कि जब उसने गान किया तब उसके लिए अन्न प्रकट होने लगा स्वयं से। तो ये जो अन्न प्रकट होता है यह उस गान से संबंधित है कि जो हमारा स्वरूप है, जो इस संपूर्ण सृष्टि का स्रोत है, जो वह अत्यंत श्रेष्ठ है, बहुत बड़े ऐश्वर्य का वह स्वामी है। और वो जो ऐश्वर्य है उस उस ऐश्वर्य का गान बनता ही है, स्तुति बनती है उसकी। तो हम जो देवी देवताओं की स्तुति करते हैं, हम जैसे जैसे हनुमान चालीसा है, वो हनु, हनु भगवान हनुमान जो है उनकी स्तुति है कि आपने इतने अच्छे अच्छे कार्य किए। इसी प्रकार से राम स्तुति होती है या कृष्ण स्तुति, जो भी स्तुतियाँ यहाँ पे हम करते हैं अपने देवी देवताओं की, वो उनके ऐश्वर्य को हम श्रेष्ठ बताते हुए करते हैं, तो वह ही वास्तव में गान है। परंतु जो जो मान जो सामान्य व्यक्ति है वह वास्तव में गान किसका कर रहा है, तो वह अपने अहंकार का गान कर रहा है कि देखो मैं इतना श्रेष्ठ हूँ, मैंने ये किया, मैंने वो किया, देखो मैंने इतना बड़ा घर बना लिया, मैंने इतने ऊंचे पद को प्राप्त कर लिया। तो वह जो है वो वास्तव में अपनी अपने अहंकार की ही स्तुति है। तो अपने अहंकार की जब हम स्तुति करते हैं तो हम परमात्मा की स्तुति नहीं कर रहे हैं, अहंकार की स्तुति कर रहे हैं, और हम अपने अहंकार को परमात्मा से श्रेष्ठ बना रहे हैं। तो यहाँ पे ये बोला कि वह जब ऊपर, जब वो स्वयं को ऊपर प्रवेश नहीं कर सके, वो उसके ऊपर प्रवेश नहीं कर सके, तो जब हम अपने अहंकार की स्तुति करते हैं तो हम वास्तव में स्वयं को जो है ईश्वर से ऊपर ला रहे होते हैं। तो जब हम वो कर रहे होते हैं तो उस गान से जो है अन्न प्राप्त नहीं होता है, स्वयं अन्न प्राप्त नहीं होता है, वो नहीं कर सके वैसा। तब वह क्या गया, वह फिर उसकी परमात्मा की शरण में गए, वो नीचे गए उससे और बोला कि हमें भी आप प्रदान कर दो, भीख मांगी, या आप ये कह सकते हैं कि भीख मांगी परमात्मा से कि हमें भी आप जो आप अपने गान से आप अन्न को प्राप्त कर रहे हो वो हमें भी दे दो। तो जो जब व्यक्ति अपने अहंकार को त्याग करके ईश्वर की शरण में जाता है, नीचे जाता है, उससे उसके नीचे अपने आप को रखता है, उसके चरणों में अपने आप को स्थापित करता है, तो जो है उस वह फिर ईश्वर का गान कर रहा है, ईश्वर की स्तुति कर रहा है कि आप इतने श्रेष्ठ हो, आपने ये किया, आपने ये किया, आपने ये किया। तो जब आप वो करते हो तो ईश्वर जो है आपको अपनी शरण में लेते हैं और आपका भार उठाते हैं, तो आप ईश्वर के भार्य बन जाते हो। तो वो वाली बात है जो कि यहाँ पे बताई जा रही है, भार्य। अब देखिए जैसे संस्कृत में जो है भार्य जो है उसको तो पता नहीं, पर भार्या जो शब्द होता है वह किसका, किसके लिए के लिए उपयोग में होता है? जो पत्नी होती है, पत्नी के लिए जो है भार्या शब्द उपयोग किया जाता है। और ये भार्या शब्द क्यों उपयोग किया जाता है कि पत्नी का भार उठाता है पति। जो पुरुष और स्त्री का जब जब उनका उनका विवाह होता है तो स्त्री का जो कार्य है वो क्या है, उसका जो श्रेष्ठ कार्य है वो यही है कि वह वह शिशु को जन्म देती है, वह बच्चों का पालन करती है और एक बहुत बड़ा कार्य है जो कि वो संभालती है।
बच्चों को पालन का पालन पोषण करना, उनकी देखभाल करना, कि वह उनकी सभी आवश्यकताएं प्राप्त करना, उनके लिए भोजन बनाना, उनको उनका पालन पोषण करना, जो कि एक बहुत बड़ा कार्य है। और वो कार्य करने में क्योंकि वह वह उसी में लगी हुई है, इस कारण से जो है उसको एक सहायता चाहिए कि कोई उसकी सहायता करे बच्चों का पालन पोषण करने में। तो वो जो भार उसके ऊपर है, उस भार को सहायता प्रदान करने के लिए जो है पति फिर अपने संस, अपने साधन जो है वो उसको प्रदान करता है ताकि वह बच्चों का पालन पोषण अच्छे से कर सके। तो इस प्रकार से देखा जाए तो उसका एक भार है, पत्नी का एक भार है, स्त्री का एक भार है जो कि पुरुष उठाता है। इसी कारण से वह जो है अपनी पत्नी को भार्या कहता है कि उसका जो भार है वह मैं उठा रहा हूँ, मैं उसका उसको जो आवश्यकताएं हैं उनको मैं प्रदान कर रहा हूँ। तो हम जो ये जीव हैं सारे के सारे इस संसार में जो जीव हैं वह सब जो है वास्तव में एक प्रकार से भार ही हैं, स्वयं में कुछ करने की क्षमता नहीं है, स्वयं में कुछ करने की क्षमता नहीं है, परंतु जो है आवश्यकता है उनको। तो जो वो आवश्यकता है उनको भोजन की, वह भोजन की आवश्यकता जो है वो भगवान ही उनको प्रदान करते हैं। आप ऐसे सोचिए, देखिए जैसे ये जो शरीर है आपका, ये जो शरीर है इसके भीतर, इसके हृदय में भगवान बैठे हैं। तो ये शरीर है एक प्रकार का गर्भ है जिसमें भगवान प्रवेश किए हुए हैं। तो शरीर उस प्रकार से देखा जाए तो स्त्री है भगवान के लिए और भगवान पुरुष हैं। तो जो ये संबंध है वही संबंध जो है वो यहाँ पर भी बन जाता है कि जीव जो है वह, जीवात्मा जो है वह परमात्मा की तुलना में स्त्री है या उसकी पत्नी है या उसकी भार्या है वास्तव में। इसीलिए आप देखेंगे कि ये संबंध जो है कई बार देखा जाता है, माधुर्य भक्ति में जो है इसी संबंध को लिया जाता है कि जीवात्मा जो है वह वह जो है स्त्री भाव में भगवान के प्रति भक्ति करते करता है बेसिकली। तो ये जो ये जो संबंध है यही आप कई जगहों पे आप देख लेंगे। तो ये जो माधुर्य भाव या कांता भाव की भक्ति होती है वो इसी में होती है। तो और आप ये भी देख लीजिए कि जो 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 दास होता है उस वो भी वास्तव में एक प्रकार से भार्य ही है अपने स्वामी के लिए, क्योंकि दास की सभी आवश्यकताएं जो होती हैं वह स्वामी को ही पूरी करनी होती हैं। और ये जो जो अवस्था है उसको भी जो है उसको भी जो है इसी प्रकार से देखा जा सकता है कि जो दास है वह भार्य है स्वामी के ऊपर। तो जो जो योगक्षेम की वाली बात जो कि गीता में श्री कृष्ण ने बोली है कि जो अनन्य चिंतयंतो माम जो माम पर्युपासते, उनको उनको जो है उनके लिए जो है वही बोला है कि तेषाम नित्याभियुक्तानाम योगक्षेमम वहाम्यहम। तो योगक्षेम वहन करते हैं भगवान। भगवान जो है उनकी आवश्यकताओं को का भार उठाते हैं, उनके भार को उठाते हैं अपने ऊपर। तो ये जो भार उठाना होता है वह तभी होता है जब व्यक्ति जो है ईश्वर की शरण में चला जाए। इसीलिए जो है जो पद सेवा बोला गया है कि आपके चरणों में मेरा स्थान हो, वो जो चरणों में स्थान है उसका यहाँ यहीं से हम समझ सकते हैं कि वो ऊपर नहीं है, नीचे है। चरण सबसे निचला भाग होता है ना शरीर का। तो भगवान को ऊपर रख करके जो स्वयं उनके नीचे आता है, उनके दास में, दास भाव से नीचे उनके आता है और उनके नीचे उनकी शरण ग्रहण करता है, तो उसका भार जो है फिर भगवान स्वयं उठाते हैं। तो अन्न उनके लिए स्वयं आने लगता है फिर कि भगवान जो गान करके जो है अन्न स्वयं के लिए गार प्राप्त कर रहे हैं, वह ही अन्न जो है फिर वह वह अपने अपने दास को या अपने अपनी भार्या को प्रदान करते हैं, उन्हीं के लिए देते हैं जो नीचे आता है, उनकी शरण में आता है। तो उनके चरणों में आना अर्थात उनकी शरण में आना अर्थात उनके नीचे जाना। शरण का क्या अर्थ होता है? शरण का कहाँ शरण लेते हैं हम? जब हमारे ऊपर छत होती है तो छत के नीचे हम शरण लेते हैं ना। तो इसी प्रकार से भगवान जो है वह ऊपर हैं और उनके नीचे शरण लिया, तो उनके नीचे जो शरण लेगा उसके लिए जो है यह सब स्वयं होने लगता है, वह भार्य बन जाता है भगवान के ऊपर और भगवान उसका भरण पोषण करते हैं, उसका भार उठाते हैं। परंतु जो ये नहीं करता है उसका भरण पोषण भगवान नहीं करते और उसको फिर ये सब कुछ जो है स्वयं प्राप्त करना पड़ता है अपने लिए। तो वो वाली बात है जो कि यहाँ पर बताई जा रही है। तो आशा करता हूँ कि मैंने इस मंत्र को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को हम यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्ते।